हेलो मैं यूटूब फैमिली गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे हूंगे स्वस्थ हूंगे मस्थ हूंगे अप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल अनामिका लाइफ इस्टाइल ब्लॉग में तो चलिए फ्रेंज सुरू करते हैं ब्लॉग और सबसे पहले बात कर लेते हैं मेरे पिछले ब्लॉग में जिनका पहला लाइक कमेंट आया है जो मतलब बिन परने बने है तो इनके चैनल का नाम है नॉलिष्ट नोवेलियन ने इसाहन में पूरानी सब्सक्राइबर है और उनका कमेंट दिश्य आतरा के बारे इन बप्रें है नहुत स्वाइब मतलब तेभार होता है क्या तो हाँ यह हमारे जहारखण में इसको बहुत ही दूमधाम से मनाते हैं बहुत ही मतलब खास तेभार है हमारे जहारखण के लिए इसमें ना हम लोग जगरनात भगवान की पूजा करते हैं और उनका रथ यात्रा होता है जिसमें काफी सरदालों ल करते हैं तो सुबह से ना अभी यह जो टाइम है यह लगवग साठे 10 सी 11 का टाइम हो रहा है सुबह से ना पानी के लिए भागा-दोडी मची हुई है कभी आगे हाखे देख रही हों कि कहीं बारिस तो होने नहीं लगी कभी पीछे में जाके देख रही हूं कि कहीं ऐसा तो कि मतलब पानी नलवला चल रहा हो तो सुबह से ना मैं बता रही हूं 15 से 20 बार मैं यही चक्कर काट रही हूं क्योंकि पानी बिल्कुल भी नहीं है कोई भी काम नहीं हुआ है मैंने रात में पूरी और खिर जो बनाया था ना वही बचा हुआ था तो उसी से सुबह हम कुछ और उपाय है नहीं तो वही क्या कर रही हूं कि अभी खाने की त्यारी कर जहूं कि क्योंकि अब ना खाना पी बनाओंगी बनाओं घसमें अनको तो चाहिए फिर जाना भी होगा आप तो इसलिए मैंने सौचे कि चलो बाहर ही बाएट के ना मैं अधी है कात लेती हू सुबह से ही तेज बहुत जादा हवा था बादल बना हुआ था और हवाएं भी बहुत तेज थी तो मन कर रहा था कि चलो बाहर में बैठू थोड़ा वैसे तो पानी नहीं है इस वज़े से टेंसर में कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा और कोई भी चीज अच्छा नहीं लग लेकिन फिर भी बैठ गई लाके कि रुम में लाइट भी नहीं है सुबह से लाइट भी कटी हुई है तो अंदर अंधेरे में बैठ के काम करने का मन भी नहीं हो रहा था तो सोचा कि चलो यहीं पर बैठ के न मैं काट लेंगी सबजी भी और थोड़ा सा हवा भी मतलब लोना था सबको ले आई थी और उन सबके साथ में यहीं पर बैठ के खेल रही थी क्योंकि हवा जो था वह बहुत अच्छा लग रहा था उसके बाद सबजी काटके और मैं तो लेकर के गई लेकिन क्या था कि मुझे सबजी धोना था चावल धोने थे दाल धोना था मतलब यह सबके लिए पानी चाहिए था ना तो एक या दो बालती होगा इस वाले मतलब टंकी में पानी जो मैंने बचा के रखा है मतलब की जो कि अमर्जन्सी के लिए तो उसी में से मैं अभी थोड़ा पानी निकाल के लेकर जा रही हूं ताकि मैं खाना जो है वो बना सकूं ब लते नल वाला तो बारिज भी बहुत तेज होती थी लेकिन अब इचाओ ठीन्सी के नाहीं हुर रही है इसी वज़सें बहुत जाद अधिक्त भी रहता था और वारिष होती थी नहीं वह पाई आप लोगर झाल जाता था वह फोटने ऊला चल जाता था और ये देखे ये म तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा हूँ तो यहां पे 120 रुपय केजी है जो कि मतलब समझ सकते हैं कितना महंगा है तो मुझे दो मिला मैंने देखा अचानक से नजर पड़ा तो मुझे दो दिख गया था भी एक दो और लगे हुए हैं लेकिन छोटे-छोटे से हैं तो य आज मुझे 2-3 सबजी बनाने पड़ेगा क्योंकि अभी कल जैसे में लाइव आई थी ना तो जो लोग मुझे लाइव देखते होंगे उनको तो पता होगा मुझे इंट करना पड़ा था क्योंकि पानी चला था जिस वज़ा से फिर क्या था कल नहीं पर सो लाइव आई थ अजया हुआ था तो वो उन्होंने अलाके मुझे दिया था और मेरे पास पहले से ही आधा केजी करे ला था और आधा केजी उन्होंने और दे दिया जो कि एक दिन दो दिन ना बनाऊना तो सारे खराब हो जाने माले हैं इसलिए सोच रही हूँ कि मतलब ना थोड़ा- बना लिया था और भींडियी को कट रखी थी है। तो ये भींडी बनाया था और आज फिर से बना रही हूं, तो कल diet अधा केजी मैंने बना दिया था और अधा बचा है। तो इसको भून दिया है तो बीचेज घुल दिया है। फिरना साम के लिए हो जाएगा फिरना भूना हुआ है तो खराब नहीं होगा अगर भून के नहीं रखूंगी तो फिरना की खराब हो जाएगा इसलिए मैंने इसको भून लिया है और साथ में अभी न मुझे बनाना था परवल और आलू की सबजी तो सारे खाने मैंने यहां कभी उधर की तरफ देखने में पानी तो पानी का तो कोई अता पता नहीं था ना तो बर्षाद का पानी का और ना ही नलवाला पानी का वैसे फोन आया फिर कि मेरा पार्सल आया हुआ है तो मैं आ गई थी बाहर पार्सल लेने के लिए और जैसे ही मैं फारसल लेने के लिए बाहर आई थोड़ी थोड़ी हलकी हलकी सी ना बुद्दाबंदी सी होने लगी थी तो भया बुले जल्दी से दिदी ले लीचे क्योंकि फिर ना समान भीग जाएगा और ये ग्रोसरी का समान था तो ज़्यादा दिकत होता है भीगने प मम्मी क्या है पार्सल में खोलो खोलो तो बस यहाँ जैसे मैंने मुझे खुलना पड़ा क्योंकि इसको रहा नहीं जाता तो फिर मुझे खूलना पड़ा और यह जैसे खुला उपर में ये सन पापरी देग गया जोकि इसCr contribute है बहुत खाती है और इसीके वज़़़ से मु मुझे मिली नहीं थी और फिलिपकार्ट से भी मैंने मंगाया था तो कोई कोई चीज ऐसा होता है जो मुझे दो तीन पैकेट मंगाने पड़ते हैं तो एक पैकेट के एक डिलेवरी के साथ मैंने एक ही पैकेट दिता है इसी वज़े से कुछ समान रहे गया था तो बहुता शबुआ है तो मैंने दो मंगा लिया है युझे मेरे हजबन को मैंने एक बर बना के खिलाया था तब से वो मुझे बोल चके है क्यों यहुझे मंगार ओ.. क्योंने मंगारियों मंगा बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने इस बार मंगा लिया है और सुन पापड़ी देखते ही कुहु फिर वही था कि मम्मी मुझे दो निकाल के दो तो फिर इसको देना था भी मुझे तो मैंने सुचा चलो इसको दे लूँ उसके बाद मैं स समान को समेटूंगी तो जैसे मैंने इसे निकाल के दिया इसने इतने टाइम मतलब तीन से चार मिनट ही लगे होंगे और तीन सुन पापड़ी खा गई थी फिर भी मांग रही थी लेकिन मैंने जित कि नहीं अब नहीं दूंगी क्योंकि मीठा चीजा ज्यादा बच्चे को एक बार में नहीं देना चाहिए उसके बाद मैं समान को सब समेठी रही थी वैसे ही थोड़ी सी बारी जो है ना तीज हुई तो जान में जाना आई कि चलो हो सकता है एक आद बाल्टी पानी भर जाए क्योंकि पानी बिल्कुल भी नहीं था फ्रेंस समझ सकते हैं मैं क्या बता मुझे इतना रोना आ रहा है ना कि ऐसे जगह आ चुके हैं मतलब जगह तो खराब नहीं है लेकिन हमारा जो कॉलोनी है इसके अंदर पानी का बहुत दिक्कत होता है जिस वज़ए से ना और भी कहीं से कोई उपाय नहीं है पानी लाने का बस जो है नल अगर वहां से पानी तो सही है नहीं देता है तो फिर ऐसे ही रहना है पहले तू था कि आ जाता था वो जो होता है ना टंकी आ जाता था पानी वाला लेकिन अभी पता नहीं मतलब 2-3 महिने से आ ही नहीं रहा है जिस वज़ए से और जाद धिक्कत हो रही है तो थोड़े देर के लिए पा मुझे लगता है कि एक वाल्टी हुआ हो चुका था शारे बाल्टी में से निकालने के बाद हस्बिन का भी तुरंत कॉल आया कि देखो बारी सहरी है जल्दी से सारे बाल्टी को निकाल के लगादो तो पानी के लिए अभी इतनी ज्यादा मतलब मारा मारी हो रहे हैं, सब ही लोगों को ये दिकत है, छोटे पोस्ट वाले हो, बड़े पोस्ट वाले हो, सब ही लोगों को ये प्रब्लम हो रही है, यहां पे पैसो का कोई मोल नहीं है, दिकत की वज़े, सुविधाओं की तो अभी ना इन सारो कपड़ों को मैनत उठाके ले आया है बस अब इसको मोड के और रख दूं क्योंकि सुबह ही मैं उठाके लाई थी आप लोगों ने देखा था ना और अब ही का जो टाइम हो रहा हो लगवग धाई बज चुका है और फिर क्या है कि सिल्वटे पढ़ ग क्योंकि बच्ची है वह समझतें कि मतलब क्या दिक्कत है तो परिशान ना करूं उसको बस यहीं लगता है कि परिशान करना है अपना ज kinetic पूरा करना है इसी तरह से करना है वसको लेकिन मुझे ठीक नहीं लग रहा था तो मुझे ज réfल बे बच़ फाविशान कर रहा था व परिशान कर रहे तीन तो लग रहा था कि कितना जो जो से रूहूं मैं चिला करके तो कभी-कभी अकेले रहने पे न ये सारी चीजे मैनेज करनी पड़ जाती है क्योंकि हम इंसान ही है दिन रात लगे रहते हैं काम में तो होता है थोड़ी बहुत अब तो खराब हो ही जाती ह और खास करके मेरा तो है मैं तो बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ती हूं फिर न सारे कपड़े मैंने रखने के बाद न अभी थोड़ा सा मैं बैट से ठीक करूंगी और थोड़े देर के लिए निकलेंगे घूमने के लिए बाहर में अभी तो कुह सोके उठी हुई है तो मैं सोच्रियों की थोड़ा देर के लिए ने के बाहर में निकलू ता कि मुझे भी अच्छा लगे घर में बैटे बैटे ना बोर सा लगने लगता है तो यहां पे मेरा हाँ जो था ना बहुत जादा दर्द हो रहा था मैंने कपड़े जो धोये थे ना एक ही दिन बहु मुझे हाथ पे बिल्कुल सपोर्ट देना ही नहीं पड़ रहा था इतना दर्द था फिर यहां देखे सारा काम हो गया अभी मैं जारू करूंगे और थोड़ा सा निकलूंगे बाहर कुहों के साथ घूमने के लिए और आज के ब्लोग को यहीं पर करती हूं एंड उमीद कर आज का व्लोग आप सभी को पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा मेरे चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे और फ्रेंस मुझे सपोर्ट जरूर करिए आप लोगों का सपोर्ट थोड़ा मिल रहा है तो एक है चली मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए बाबाई